दोस्तों, अंग्रेजी बोलने के लिए सही गाइडेंस और सही टीचर का होना बहुत ही ज़रूरी है और मैं अपने इस चैनल के माध्यम से पूरी कोशिश कर रहा हूँ आप सभी को अंग्रेजी सिखाने का, तो आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। क्या आपको कभी ऐसे शब्द देखने को मिले या तो सुनने को मिले हैं, जैसे कि टूटा हुआ, डरा हुआ, मुड़ा हुआ, झुका हुआ, रुका हुआ, गड़ा हुआ, रखा हुआ, छिपा हुआ, लिखा हुआ, बना हुआ। हाँ तो दोस्तों ऐसे शब्द हमें स्पोकन इंग्लिश में मिलता भी है जिसका इंग्लिश हम बनाने में थोड़ा फंस जाते हैं। तो हम ऐसे शब्दों का जो इंग्लिश में अनुवाद करेंगे वह वर्ब के थर्ड फॉर्म यानी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म के जरिए से करेंगे। इसके लिए हमें इसका जो एग्जैक्ट जो वर्ड होता है उसे याद रखना बहुत ज़रूरी है और उसी को हमें वर्ब का थर्ड फॉर्म में बदल देना है। जैसा कि टूटा हुआ, देन ब्रोकन, टूटना का होता है ब्रेक, तो यहाँ पे ब्रोकन। डरा हुआ स्केयर, देन here scared. मुड़ा हुआ बेंट, झुका हुआ लिंट, रुका हुआ स्टॉप्ड, गड़ा हुआ बरीड, रखा हुआ कैप्ट, छिपा हुआ हिडन, लिखा हुआ रिटर्न, बना हुआ प्रिपेयर्ड। अब हम लोग कुछ वाक्य को बनाते हैं। कुर्सी टूटी हुई है, द चेयर इज ब्रोकन. वह डरा हुआ है, ही इज स्केयर्ड. तुम्हारी शर्ट फटी हुई है, योर शर्ट इज टॉर्न. उसका हाथ मुड़ा हुआ था, हिज हैंड वाज बेंट. गाड़ी रुकी हुई थी, द कार वाज स्टॉप्ड. सोना जमीन में गड़ा हुआ था, the gold was buried in the land. कलम टेबल पर रखी हुई थी, the pen was kept on the table. The pen was kept on the table. वह पेड़ के पीछे छिपा हुआ था, he was hidden behind the tree. यह किताबों में लिखी हुई है, it is written in the books. So friends, इस प्रकार से आप अनेक वाक्यों को बना सकते हैं। मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको यह अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। हमेशा की तरह यहाँ पे मैं कुछ होमवर्क दिया हूँ, आप इसे अंग्रेजी में अनुवाद करें, आपको और बेटर तरीके से समझ में आएगा। Thanks, that's all in today's video. See you later.